क्वाड बनाने की जरूरत क्यों पड़ी और इस समूह के देशों ने हाल ही में साइबर सुरक्षा बढ़ाने के लिए जो करार किए हैं उसे कैसे देखते हैं? हम यह भी जानना चाहते हैं कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की बढ़ती सैन्य आक्रामकता को लेकर बढ़ती वैश्विक चिंताओं के बीच दुनिया क्या रणनीति बना रही है। हाल ही में भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कनाडा और न्यूजीलैंड के विदेश मंत्रियों के साथ इस मुद्दे पर चर्चा भी की है। इन सबको कैसे देखते हैं आप?
नीरज जी, सबसे पहले तो ये क्वाड बना क्यों और कब बना, ये भी बहुत ज़रूरी है जानना।
जी।
और क्वाड बना ही सिर्फ एक्चुअली देखा जाए तो इंडो पैसिफिक के लिए ही बना है।
जी।
कहने के लिए हम कुछ कहें, ये कहा जाता है कि क्वाड्रिलेटरल डायलॉग है इंडो पैसिफिक, नाम भी इसका वही था शुरू में, इंडो पैसिफिक क्वाड्रिलेटरल डायलॉग, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया अमेरिका, जापान और हिंदुस्तान, इंडिया बल्कि बाद में आया।
जी। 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 जी।
पहले तो ये <clears throat> तीन देश एक साथ आए और फिर इसको जब ज़रूरत देखी, इंडिया ने भी देखी और अमेरिका को भी लगा कि इंडिया एक है जो इस इलाके में डोमिनेट कर सकता है, तो उन लोगों ने बात किया और ये क्वाड्रिलेटरल बना।
जी। जी।
और इसकी शुरुआत तकरीबन 2007 से एक्चुअली हुई, वो तो 2004 से गई थी।
जी।
अगर आपको याद हो कि मालाबार एक्सरसाइजेज हम करते हैं सी में, जिसमें ये सब देश होते हैं उसके मालाबार एक्सरसाइजेज में, नेवी नेवल एक्सरसाइजेज में तो उसमें पार्टिसिपेशन हुआ और ये चीज़ें हुई।
जी जी जी। जी।
2007 में जब आसियान मीटिंग में सब वहाँ पर ये विदेश मंत्री मिले और हेड्स ऑफ स्टेट भी मिले थे, तो ये बातचीत हुई इसको आगे बढ़ाने के लिए, डायलॉग आगे बढ़ाने के लिए।
जी।
लेकिन इंडो पैसिफिक क्या है, ये थोड़ा हमें जानना जरूरी है।
जी।
देखिए, इंडो पैसिफिक में तकरीबन 14 देश हैं, मतलब 14 देश हैं जो कि यूएन के मेंबर्स हैं।
जी।
दो देश ऐसे हैं जो कि यूएन के मेंबर्स नहीं हैं।
जी।
और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र है। इसमें अगर आप देखें तो अभी तक हमेशा जो है अमेरिका का दबदबा रहा है।
जी।
सेवेंथ फ्लीट और बाकी सब इनकी जो नेवल जितने जोर था, पैसिफिक इंडो इनका पैसिफिक कमांड भी है जो कि उस उस क्षेत्र के लिए अब सोचिए कितना महत्वपूर्ण है कि अगर वहाँ पैसिफिक कमांड इसीलिए अमेरिका का है, ध्यान वहाँ पर क्यों है।
जी। जी।
और वैल्यू भी है क्योंकि तकरीबन दुनिया का 60 परसेंट से ऊपर ट्रेड उधर से ही होता है।
जी।
चीन का तो 80 परसेंट ट्रेड तकरीबन उधर से ही होता है।
जी।
तो इसलिए वहाँ की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। और जो दुनिया में जैसे अमेरिका कहता है रूल बेस्ड ऑर्डर इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, तो जो रूल्स बने थे इसके लॉज ऑफ सी, आपको पता होगा, उस, उसी के बेसिस पर सारा ये चलता है। तो उसका वायलेशन होने लगा था चीन की तरफ से।
जी।
चीन ने अपनी फिशिंग बोट्स काफ़ी आगे भेजना शुरू कर दिया था, जो उसका एरिया नहीं था।
जी। जी।
और उसी की आड़ में वो स्पाई बोट्स भी चल रही थी उसकी, स्पाइंग करने के लिए।
जी।
और कहाँ करेगा, चूंकि अमेरिका की ताकत थी तो उनके जो चीज़ें थी उस पर ये उसकी स्पाइंग कर रहा था कि क्या कैपेसिटी की एबिलिटी क्या है, जितनी भी चीज़ें थी।
जी।
प्लस <clears throat> आपको पता है हम one belt one road initiative जो चीन की है उसकी बात करते हैं, और अगर देखा जाए तो वो है क्या, मैं उसको बोलूँगा डेट डिप्लोमेसी है कि इनको पैसे दो और इनको अपने कर्ज में डुबो के रखो इन देशों को, जो आप देख ही रहे हैं वही हो रहा है, चाहे वो श्रीलंका, चाहे वो पाकिस्तान, चाहे अफ्रीकन कंट्रीज हुए तो श्रीलंका ये यहाँ पर भी यही उन्होंने शुरू किया
जी, जी। जी। जी।
और बाकी कंट्रीज से किया। और यहाँ तक कंडीशन आ गई कि सोलोमन आइलैंड्स जो वहाँ है उसने इनके दबाव में आकर के ताइवान को पहले रिकॉग्नाइज कर दिया था उसने एज ए कंट्री, वो उसने वापस ले लिया तो और इनफैक्ट फिलीपींस, फिलीपींस भी अभी भी, हालांकि अब थोड़ा सा अलग है, मे बी यूक्रेन रशिया वार के बाद, अदरवाइज जो भी इनके साथ ही ड्रिफ्ट कर रहा था तो धीरे धीरे चीन अपना प्रभुत्व इसमें बढ़ाता जा रहा था।
जी, जी। जी, जी।
और ये आ, सिर्फ अमेरिका का एक क्षेत्र तो ख़त्म हो ही रहा था, बट सबके लिए, दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी चिंता का विषय था कि अगर ये हो जाएगा फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इतना बड़ा ये ट्रेड रूट है। और ये आपको पता है सीधा कनेक्ट करता है इंडियन ओशन का ही तो, और इंडियन ओशन अगर है जिसमें कि इंडिया ही है, एक ही तो पूरी दुनिया में देश है जिसके नाम पर ओशन है, हिंद महासागर तो उसको उसका भी उस पर भी असर पड़ना था जो कि चीन पर कोशिश करेगा।
ओशन, जी।
और इतना होने पर इंडिया ही एक देश है जो कि एक्चुअली देखा जाए, जो हमारी जो कोस्ट लाइन है उसको देखते हुए हम काफ़ी इसमें ऑपरेट कर सकते हैं और इसके ऊपर दबाव बना सकते हैं।
तो इसको मिला करके ए, एक तरह से सारा रणनीतिक और उसके बाद मैं कहूँगा कूटनीतिक, पहले स्ट्रेटजिक और फिर जो डिप्लोमेटिक या पॉलिटिकल जो चीज़ें आई हैं वो हैं।
जी। जी।
एम इन्होंने जो अपना दिया हुआ है कि फ्री और ओपन हमने ट्रेड रखना है इस इलाके में।
जी। जी।
और उन्होंने कहा रूल बेस्ड इसमें ऑर्डर आना चाहिए इस रीजन में। और सबसे पहले इसका आइडिया जो आया था, जापान के जो पिछले प्रधानमंत्री थे जिनकी की हत्या कर दी गई, हाँ, उनका जो है शिंजो आबे का, उन्हीं का जो है आइडिया था ये।
जी।
और उन्होंने एक मंच पर ला करके और इसको शुरू कराया ये चीज़।
जी। जी।
और इसमें जो है आ, मैंने आपको जैसे बताया 2004 में, हालांकि हम तो साथ में थे ही, रणनीतिक बातें होती ही रहती थी।
जी।
तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि हम नहीं मान सकते कि सिर्फ ये डिप्लोमेटिक या है, ये रणनीतिक एक इसमें स्ट्रेटजिक, हाँ, वो भी इसके साथ जुड़ा हुआ है इस इनिशिएटिव के साथ।
जी, जी। जी।
और इसमें जो पहली जो ऑफिशियल डायलॉग हुआ था वो 2007 में हुआ था। इनफैक्ट फिलीपींस में ही आसियान के जब मीटिंग हुई थी उसके साथ ही उसी बेस साथ उसी के साइड में ये मीटिंग सी चारों जो फॉरेन मिनिस्टर थे उनकी हुई थी और वहाँ से ये बात शुरू हुई थी। पहले इनको स्ट्रेटजिक ग्रुप ही एक तरह से था, माना गया कि एक स्ट्रेटजिक ग्रुप है चाइनीज डोमिनेशन को कम करने के लिए।
जी।
और उसके बाद धीरे धीरे ये जैसे मैंने बताया उल्टा, इनफैक्ट उल्टा हुआ, 80 परसेंट वर्ल्ड का ट्रेड मतलब बाकी कंट्रीज में जो वहाँ से होता है, 60 परसेंट तो चाइना का ही है।
जी।
तो आप सोचिए 80 परसेंट ट्रेड अगर वहाँ से है और उस पर डोमिनेशन हो जाए, जैसे सुएज कैनाल के ऊपर डोमिनेशन है तो क्या हालत होगी।
जी।
तो ये चीज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है पूरी दुनिया के लिए। और आजकल सप्लाई चेन कितनी बड़ी चीज़ हो गई है, खास करके रशिया यूक्रेन वॉर के बाद, कि इसके बिना देश कोई चल नहीं पाएंगे अगर सप्लाई चेन सुरक्षित नहीं रही।
जी। जी।
तो इसको सुरक्षित करना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी और बहुत बड़ी बात है जो कि ये चलता रहा डायलॉग उसके बाद। और इनफैक्ट 2022 में टोक्यो में ये मीटिंग हुई थी और उसके बाद ये 2023 में अभी इस साल जो है ऑस्ट्रेलिया में ये मीटिंग होनी है इसके ऊपर।
जी। जी।
और इसमें सिर्फ एक चीज़ नहीं ली जा रही, इसमें यहाँ तक लिया जा रहा है कि Cyber Security भी बढ़ाई जाए, क्योंकि एक बहुत बड़ा चैलेंज है सबके लिए।
जी। जी।
और इन्होंने ये भी डिसाइड किया है कि सिर्फ हम ये चार देश चार देश जो क्वाड वाले हैं वही नहीं, जितने भी देश हैं इसमें ये जो इंडो पैसिफिक हैं प्लस जो जितने इंडियन ओशन के भी लिटरल कंट्रीज हैं, साठ के आसपास जो कंट्रीज हैं जिसमें कि सारे आते हैं, उनको भी मिला करके चलेंगे और उनको भी एजुकेट करेंगे इसके बारे में ये क्या चैलेंजेज हैं, किस तरह रहना है इसमें।
जी। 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 जी।
और इसमें जो है इनको Cyber Security training, malicious जो ये, ये मेलवेयर वगैरह आता है उसके बारे में वो करना और उनको जितनी भी ज़रूरत पड़ेगी इसकी इंफॉर्मेशन ट्रेनिंग सारी चीज़ें उनको इसमें करेंगे बताएंगे इसके बारे में।
जी। जी।
और इन्होंने इनफैक्ट जहाँ तक हमारा मतलब मैं पहले आपसे कह रहा था कि हिंदुस्तान का सवाल है इंडिया पहले नहीं था उसमें। अगेन मैं जिक्र करूंगा अगर माइक पोम्पियो की किताब आप पढ़ें तो उसमें ये दिया हुआ है उन्होंने कि इंडिया को बाद में एक तरह से वाइल्ड कार्ड एंट्री दे करके लाया गया।
जी। जी जी बिल्कुल।
कि पहले नहीं उसमें था लेकिन जब देखा गया कि और इंडिया ने भी समझा कि ज़रूरत है तो एक वाइल्ड कार्ड एंट्री दे करके और इंडिया को क्वाड उसमें लाया गया।
जी।
और एक्चुअली ये सिक्योरिटी काउंसिल ने ही एक लिया था अगर आप जो रिफ्लेक्ट किया था ग्लोबल रियलिटीज़ का अगर आपको याद हो ये इंटरनेशनल लॉ में भी इनफैक्ट ये ये बात गई थी उसमें इंटरनेशनल कोर्ट में भी एक ट्रिब्यूनल बनाया गया था बाई यूएन ये कंप्लेंट देखने के लिए कि चीन जो है अपने सीमा से बहुत आगे बढ़ रहा है जो फिशिंग से लेके बाकी सारी चीज़ें और सारी इन जो अंतर्राष्ट्रीय समझौते हैं उसका उल्लंघन कर रहा है।
जी। जी।
और ये जो ट्रिब्यूनल बना था उन्होंने कंफर्म भी किया कि ये है हालांकि चीन बात माना नहीं लेकिन ये चीज़ कंफर्म हुई थी कि ये सब चीज़ें हैं।
जी।
तो इसमें ये इंडो पैसिफिक में अब जो है जोर ज़्यादा है सभी का ऑस्ट्रेलिया का भी है जापान का भी है।
जी।
इनफैक्ट पिछले साल अगर आप देखें तो जापान ऑस्ट्रेलिया के जापान के फॉरेन मिनिस्टर ऑस्ट्रेलिया के फॉरेन मिनिस्टर ऑस्ट्रेलिया की पीएम भी वहाँ गई और चौदह में से बारह इलेवन ग्यारह कंट्रीज में बल्कि उन्होंने विजिट किया कि ये बताने के लिए कि हम साथ हैं हम आपकी ज़्यादा मदद कर सकते हैं चीन से।
जी। जी। जी।
तो इसलिए ये जो क्वाड्रिलेटरल है ये इनफैक्ट अब मैं ये कहूँगा कि एक इंडो पैसिफिक का रूप ले रखा है। हालांकि ये चार लोग हैं लेकिन उनको भी साथ लेकर के वो चलना चाहेंगे।
जी।
और मुझे लग रहा है कि ये जो आ, आ, एक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क भी बनाना चाहते हैं लोग उन कंट्रीज के साथ क्योंकि वहाँ प्रॉब्लम क्या है आप देखिए वो जो कंट्रीज हैं उनका कोस्ट लाइन काफ़ी है इकोनॉमिक जोन काफ़ी है और चीन चाहता है कि इनको साथ में लेके हम एक्सप्लॉयट करें जितने रिसोर्सेज हैं सी बेड वाले या उन कंट्रीज में हैं उनको जो एक्सप्लॉयट करें।
जी। जी। जी।
और जो मैंने कहा था डेट डिप्लोमेसी अपनी उसको भी ले वो लेके आगे बढ़े उसको कम करना बहुत ज़रूरी है जिसके लिए इनको जागरूकता फैलाने के लिए।
जी।
और दूसरी चीज़ वहाँ भी प्रॉब्लम है क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम है उन कंट्रीज में क्यों तो, तो टोटली क्लाइमेट के ऊपर ही है खराब थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हुई तो डूब जाएंगे उनका एरिया ही बहुत कम होता है।
जी।
दूसरी इकोनॉमिक प्रॉब्लम है आज तक उनकी इकोनॉमी पर किसी ने ध्यान नहीं दिया ना आगे बढ़ा इसीलिए वो ड्रिफ्ट हो रहे थे चाइना की तरफ।
जी।
तो ये जो इंडो पैसिफिक या क्वाड है इंडो पैसिफिक के सारे बारह तेरह देशों को लेकर के और एक इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक जोन भी ये बनाना चाहते हैं जिससे इनको लेकर के आगे चलें।
जी। जी।
तो एम दोनों हैं, उनको भी देखना जो कंट्रीज हैं, और साथ में ये भी एम है कि चीन की जो बढ़ती हुई वो उसकी ताकत है जो कि दुनिया को कमज़ोर कर सकती है, दुनिया के ट्रेड को कमज़ोर कर सकती है, दूसरे देशों को नुकसान हो सकता है, उसको भी रोकना।
जी। जी। जी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।